तो देखिए log वन बाई टू की वैल्यू टेन बेसिंग पे, तो क्या होगा, इसको टू को लिख सकते हैं टू की पावर वन, या ऊपर इसको अपॉन ऊपर ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा टू की पावर माइनस वन, और वो माइनस यहाँ जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस लॉग टू। तो अगर वन बाई टू को हम क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे तो क्या आ जाएगा एक माइनस, ठीक। तो वन बाई टू को लिखेंगे, वन बाई टू को कन्वर्ट करेंगे तो टू की पावर माइनस वन और माइनस पावर यहाँ जाएगी तो माइनस लॉग टू, और लॉग टू की वैल्यू टेन बेस पे आपको पता होती है पॉइंट थ्री। तो वैल्यू कैसी आ गई नेगेटिव, क्योंकि ये एक्स क्या है वन से छोटा है। चलिए लॉग ई बेस पे वन बाई टू की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए अभी हमने देखा लॉग <clears throat> इसको ई बेस से जब टेन बेस पे कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री की मल्टीप्लाई हो जाएगी, और लॉग वन बाई टू की वैल्यू टेन बेस पे हमने देखी है अभी कितनी माइनस की पॉइंट थ्री। तो बस सॉल्व करेंगे यहाँ से। अभी कह रहा है L N two, L N two का मतलब है कि लॉग टू ई बेस पे, और ई बेस से जब टेन बेस में ले जाएंगे तो किसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री की, और लॉग टू की वैल्यू टेन बेस पे आपको पता है पॉइंट थ्री। बस सोल्व हो जाएगा कितना पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। ये पॉइंट ऐसा है जो फिजिक्स में सबसे ज़्यादा यूज होगा। एल एन टू की वैल्यू कितनी होगी पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, तो इसको आपको ध्यान रखना है, ये पॉइंट सबसे ज़्यादा यूज होने वाला है। तो इसको मैंने अंडरलाइन करके लिख भी दिया है कि एल एन टू का मतलब होता है लॉग टू ए बेस पे, और ये कितना होगा जब ई बेस को टेन बेस में ले जाएंगे तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री की मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब लॉग टू की वैल्यू टेन बेस में रख लेंगे पॉइंट थ्री जीरो वन, तो सोल्व करके कितना आ जाता है पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। जैसे अगर और एक वैल्यू देखें, ये कह रहा है कि log ten, log ten, log root twenty four की वैल्यू निकालनी बेसिंग टेन पे। तो देखिए ट्वेंटी फोर का मतलब क्या है, ट्वेंटी रूट, रूट का मतलब क्या है, रूट का मतलब है पावर वन बाई टू। तो ये हो गया लॉग ट्वेंटी फोर की पावर वन बाई टू, जो पावर है उसे मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, कितना आ जाएगा one by two log twenty four. Twenty four को लिख लूंगा एट इंटू थ्री, और एट इंटू थ्री को भी सोल्व कर लेंगे log eight plus log three, तो इसका लिख लूंगा log eight plus log three. अब लॉग एट को आप लिख सकते हो टू की पावर थ्री और वो थ्री यहाँ जाएगा, तो three log two plus log three, ये आप डायरेक्ट यूज़ कर लो। लॉग थ्री की वैल्यू हमें पता है कितनी थ्री टाइम्स होगी लॉग टू के, और ये वैसे भी याद में याद करने के लिए मैंने बोला है कितनी है पॉइंट नाइन, तो ये पॉइंट नाइन हो गया, लॉग थ्री की वैल्यू पॉइंट फोर एट हो गई, दोनों को ऐड करेंगे डिवाइड करेंगे आंसर आ जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट, जैसे log point seven five, point seven five को हम लिख सकते हैं सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, ये इसको हम सोल्व करें ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर दें तो कितना आ जाएगा लॉग थ्री बाई फोर, तो इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो देखिए लॉग थ्री बाई फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, log A minus log B.
तो log ए अपॉन बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, log a minus log b, तो ये हो जाएगा log three minus log four. Log three की वैल्यू टेन बेस पे हमें पता होती है कितनी, पॉइंट फोर एट, और log फोर की वैल्यू टेन बेस पे कितनी होती है, पॉइंट सिक्स, या कह सकते हैं इसे log फोर को हम क्या लिख सकते हैं, टू की पावर टू, वो यहाँ आ जाएगा मल्टीप्लाई में टू log टू, यानी कि log टू का ट्वाइस, यानी कि पॉइंट सिक्स। सोल्व करेंगे, वैल्यू भी नेगेटिव में आएगी क्योंकि ये वैल्यू क्या है, वन से छोटी है। इसी तरीके से जैसे और एक एग्जाम्पल दे दिया कि log 500 की वैल्यू बतानी बेसिंग 22 पे, तो 22 बेसिंग पे तो वैल्यू नहीं मालूम, तो इसको आप क्या कर देंगे, सेपरेट कर देंगे। सेपरेट कैसे करेंगे, log one log 500 divided by log 22। Basing अब ले लीजिए आप 10 और ये भी 10। 10 बेसिंग पे इसकी वैल्यू हम कई बार निकाल चुके हैं, वैसे भी मैं डायरेक्ट बता दिया कितने जीरोस हैं, टू जीरो हैं, तो टू प्लस log फाइव है, log फाइव की वैल्यू होगी पॉइंट सेवन, तो ये आ जाएगा टू पॉइंट सेवन। ये 22 है, बहुत ज़्यादा अंतर आता नहीं, तो आप इसको लगभग 20 मान सकते हो। 20 मानोगे तो 20 में एक तो जीरो आ गया, तो उसका तो हो गया one plus log two. Log two की वैल्यू कितनी होती है, पॉइंट थ्री, मगर ये टू पॉइंट टू है, थोड़ा सा ज़्यादा है, तो क्या ले लेंगे, पॉइंट थ्री फोर। थ्री पॉइंट ले लो, पॉइंट थ्री थ्री ले लो, पॉइंट थ्री फोर ले लो, ठीक है, बस आंसर आ जाएगा। और देखिए जैसे log ट्वेंटी फोर है किस पे, थ्री बेसिंग पे, तो ट्वेंटी फोर का सॉल्यूशन थ्री में तो आएगा नहीं, तो फिर क्या करेंगे, क्योंकि थ्री, थ्री की टेबल में या तो थ्री आएगा या नाइन आएगा या ट्वेंटी सेवन आएगा, ट्वेंटी फोर नहीं आ रहा, तो आप क्या करिए इसकी अलग अलग तोड़ दीजिए, अलग अलग बेसिंग पे ले लो। तो log twenty four divided by log three, इसको भी टेन बेसिंग पे ले लिया, इसको भी टेन बेसिंग पे ले लिया। इस ट्वेंटी फोर को मैं लिख सकता हूँ एट इंटू थ्री, तो एट इंटू थ्री को सोल्व कर दूंगा log eight plus log three और डिवाइडेड बाई थ्री, इसको वैल्यू रख लेंगे आप, ठीक है। log एट की वैल्यू पॉइंट एट पे कितनी हो जाएगी, पॉइंट नाइन, और log थ्री की वैल्यू आपको पता है पॉइंट फोर एट और log थ्री की वैल्यू पॉइंट फोर एट, सोल्व कर लेंगे। तो कौन सा कॉन्सेप्ट लगा दिया, इनको डिवाइड करने वाला, नई बेसिंग पे किसी अपनी मर्जी का कोई भी बेसिंग ले लिया। जैसे log a की वैल्यू e बेसिंग पे, हम इसे क्या लिख सकते हैं, log a upon log e लिख सकते हैं। एक कोई नया बेसिंग ले लो, मान लो a बेस ही ले लिया, तो log a की वैल्यू a बेस पे कितनी हो जाएगी, वन, और log e बेस पे e की वैल्यू a बेस पे, वो वैसी की वैसी। तो हम क्या लिख सकते हैं, log a को e बेस पे, इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन लिख सकते हैं log e a बेसिंग, मतलब जो वैल्यू थी वो बेसिंग में कन्वर्ट हो जाएगा और जो बेसिंग थी वो log की फॉर्म आ जाएगा। तो log a e बेस पे, उसे हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन log e लिख सकते हैं a बेस पे। तो पहले log a था e बेस पे, अब log e है a बेस पे।
एक प्रॉब्लम देखिए, ये कह रहा है log two log x plus one two base पे minus log two minus x two base पे is equal to three, तो फाइंड द एक्स। तो देखिए यहाँ भी बेसिंग टू है और यहाँ भी बेसिंग टू है, तो log a minus log b, इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, log ए अपॉन बी। देखो log m minus log n, इसे हम क्या लिख सकते हैं, log m upon n। ये कह लो log m upon n को क्या लिख सकता हूँ, log m minus log n। तो ऐसे log m minus log n को क्या लिख सकता हूँ, log m upon n। तो log a minus log b को क्या लिख सकता हूँ, log a upon b, अगर बेसिंग दोनों की क्या है, सेम। ये कब लिख सकते हैं, जब बेसिंग दोनों की क्या हो, सेम हो, तो उसी बेसिंग में आ गया। और is equal to कितना है, थ्री। अब हम क्या कर सकते हैं, कौन सा कॉन्सेप्ट लगाएँ, जो बेस है, बेसिंग है, बेसिंग की power three is equal to होगा दिस। तो देखिए वही कॉन्सेप्ट लगा दिया, तो टू की power three is equal to हो जाएगा x plus one upon two minus x, और टू की पावर थ्री क्या होता है, एट। तो हमने कौन सा फंडा लगा दिया, ये वाला जी। देखिए जो बेसिंग है, बेसिंग की power c is equal to क्या हो जाएगा, बी, यानी कि ए की power c is equal to होगा बी, वही कॉन्सेप्ट लगाया। टू की power three is equal to होगा दिस, बस इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये इधर जा चला जाएगा, तो x plus one is equal to हो जाएगा एट टू ज़ा सिक्सटीन माइनस एट, इस माइनस एट को इधर ले जाएंगे तो nine x is equal to one को इधर आ जाएगा, कितना आ जाएगा फिफ्टीन। तो यहाँ से थ्री से कट कर लीजिए तो x equal to five by three answer clear. और एक वैल्यू है, और एक क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है कि find, find L N one plus one by two plus one by four plus one by eight up to that's all, मतलब इन्फिनिटी तक। ये क्या बनती दिखाई दे रही है आपको, GP, GP series. GP series का इनफाइनाइट सम का एक फंडा मैं बताता हूं आपको। देखिए जो पहले अगर इनफाइनाइट सम है जीपी में, ये जीपी है और जीपी का क्या है, ये इनफाइनाइट सम, इनफाइनाइट टर्म का सम। तो जो फर्स्ट टर्म है वही टर्म, जो फर्स्ट टर्म है उतना ही सम बाकी बची हुई टर्म्स का आता है। तो पहली टर्म कितनी है फर्स्ट, तो बाकी बची हुई जितनी भी टर्म्स हैं उनका आंसर भी कित-, उनका सम भी कितना होगा वन। तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा ये टू। तो एल एन टू मतलब, तो ये क्या हो गया एल एन टू, और एल एन टू का मतलब क्या होता है, अभी आपने कई बार देखा, मैंने आपको बताया कि सबसे ज़्यादा फिजिक्स में यही यूज़ होगा। तो एल एन टू की वैल्यू क्या होती है पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। कैसे निकाली थी, एल एन टू मतलब लॉग टू ई बेस पे, तो इसे टेन बेस में कन्वर्ट कर लेंगे, किसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी two point three zero three into log two, और लॉग टू की वैल्यू रख लेंगे पॉइंट थ्री जीरो वन, तो सोल्व करेंगे तो कितना आएगा पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। ठीक है, thank you. ये लॉग का पोर्शन आपका खत्म हुआ। लॉग जितना भी फिजिक्स की प्रॉब्लम को सोल्व करने में है ये आपके लिए सफिशेंट है, इससे ज़्यादा लॉग फिजिक्स में यूज़ नहीं होगा। इससे ज़्यादा लॉग में बहुत कुछ है मगर वो मैथ वाले सर आपको पढ़ाएंगे, वो फिजिक्स का काम नहीं है। ठीक है, हमने सिर्फ अपना मैथ डेवलप किया है जो हमारी फिजिक्स में रिक्वायर्ड होगा प्रॉब्लम सोल्व करने में।
चलिए आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं, ठीक है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो लाइक करिए और शेयर करिए, और अगर जिसने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you, thank you of all and thank you for divine, ठीक, डिवाइन जिन्होंने ये हिम्मत दी, ये कोशिश की, जिससे मैं आपको क्या कर रहा हूँ, ये लेक्चर दे पा रहा हूँ। Okay, thank you divine.